हलो दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अड़र 247 के ऑफिशल यूटीब चैनल पर वैब उश्रवासों के साथ दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं पुरसकार और सम्मान और उस पुरसकार और सम्मान के उन्हें कि किस छित्र से संबन्दी थे इसके स्थापना वर्स क्या है यानि किस यह फाउंड हुआ था और यह फर्स्ट अवाडी कौन रहा यानि कि प्रतम पुरसकार वजेता account रहा इस छोटे से वीडियो में जिसके तुरू आपको maximum award आपको cover करा देंगे फिर एक और सेशन आएगा जिसमें पूरी तरीके से पूरे award and honor जितनी भी आपके exam में या फिर आपके आसपास जो आपके news में highlight होते हैं वो सारे award and honor आप complete कर लोगे यहां पर तो आएए दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले भारत रत्म कैसी जो सेशन है इस award and honor यह सारी चीजे हम आपको 10 मिनिट के अंडर में cover कराने वाले हैं फड़ा फड़ और इसका प्रेजेंटेट फॉर एक्सेप्शनल पब्लिक सर्विस और रेरिस्ट अच्यूमेंट इन फिल्ड ऑफ आर्ट लिट्रेचर और साइंस यह आर्ट लिट्रेचर और साइंस के छित्र में award दिया जाता है यह सबसे पहली बार किस एयर में constitute किया गया था मिन्दूसे की सबसे पहली बार 1954 में आया था यानि कि इन्सिटूट किया गया था ठीक है फॉर डिस्टिंग्विस्ट सर्विस इन इन फिल्ड इंक्लूडिंग गॉवर्मेंट सर्विसे यानि कि दोस्तों सरकारी सेवा साहिद किसी भी छेत्रम विशिस्ट सेवाओं के लिए यह सर अवा अब इसके आगे में डिसक्स करेंगे तब फर्स्ट अवाडी वेयर जाकिर हुसेन वीके क्रिष्णा मेनन सत्यंद्रनाथ बोस बाला साहब गंगाधर खेर नंदा लाल बोस और जिगमे दोर्जी वंग्चुक इनको यह सबसे पहली बार यह अवार्ड दिया दा चुका था आप देख सकते ही हिंदी वाला यहां पर है हिंदी नीचे में ही है जो हिंदी वाले दोस्त हमारे वो हिंदी में अपडेट कर लेंगे बहारत आपदम स्री यानि की विसिस सेवा के लिए दिया जाता है जैसे कि इसके पहले भी हम लोग ने पढ़ा था पद्म भूशन को यह किस एर में आता यह भी 1954 में आया था यह पद्म भूशन सबसे पहली पहला वाट किसको दिया गया था फस्ट परसन कौन था तो हमी जहांगिर भाबा अब दोस्तों बात करें पद्म स्री की पद्म स्री सेम एज इस उसी चेत्र में आर्ट सोशल वर्क पब्लिक अफेर्स सर्विस एंजिनिरिंग ट्रेड इंडिस्ट लिटरेचर, एडिकरेशन, स्पोर्ट ऑधर इनके लिए ही इसके लिए ही दिया में इनके लिए इस शेत्र में दिया जाता है पद्म स्री पद्म भूशन भारत वनी ये चार हायस्ट civilian award है हमारे देश के यह चौथे नंबर का हाइस civilian award था ठीक है भारति ज्यान पीट पुरसकार की बात करें यह आया था 1965 में दोस्तों यह किसी विद्वान दार किसी मन्यता प्राप्त भासा के विशिष्ट कार के लिए दिया जाता है मन्यता प्राप्त भासा में चैसे हिंदी हुआ इंग्लीज हुआ कोंकडी हुआ तो किसी भी लैंग्विज में उसके लिए दिया जाता है यानि क्या एक विशिस्ट कार है स्टिंग्विश्ट के लिए याथक भार्ति ग्यानपीट आवाड ना कि पुरसकार यह अवाड पुरसकार दूसरा है वो वो लिट्रिचर के छितर में जाता है यह इनपीट ऐवाड याद रखेगा साहित अकादमी आवाड दोस्तो सबसे पहली writing in any of the 22 languages, including English literature, यानि कि 22 भासा में दिया जाता है, 22 languages में, including किसमें English language, यानि कि 22 languages, 22 language जो हमारे Constitution में में उसमें तो दिया ही जाता है, included कौन है? English literature, English literature में भी दिया जाता है. सरस्वती सम्मान के बात करें. दोस्तों, सरस्वती सम्मान सबसे पहली बार 1991 में किस के द्वारा के के बिल्डा फांडिशन के द्वारा दिया जाता है यह उसी को दिया जाता है जो किसी भी भारती भासा में पिछले 10 वर्सों के दौरान किये गए किसी भी विसिस साहितिक कार है यानि कहने का मतलब लिट्रेचर के छेत्र में आपको 10 साल का उन्भा होना चाहिए तभी आपको यह आवार्ड मिलेगा सरस्वति सम्मान यानि कि किस छेत्र में दिया जाता है लिट्रेचर के छेत्र में यानि कि साहित्र के छेत्र में टीके कितने language में 22 language ये भी 22 language में होगा ठीक है फिर आते दोस्तो व्याज सम्मान व्याज सम्मान ये 1992 में दोस्तो वह 1991 ये 1992 किसके द्वारा केके बिड़ला केके बिड़ला foundation के द्वार ये अवार्ड दिया जाता दोस्तो फॉर और इस्टेंडिंग contribution to Hindi language ये व्याज सम्मान किस language के लिए केवल केवल Hindi language के लिए ठीक है दोस्तो सांति स्वरूब भटनागर अवार्ड सांति स्वरूब भटनागर प्राइस की बात करें तो ये दिया जाता है भारतिव वैज्यानिकों को उनके आसाधारन प्रदर्शन के लिए दिया जाता है इंड medical science में medical science में दिया जाता है it's RD बिढ़ला ना कि GD बिढ़ला घंश्यामदास बिढ़ला नहीं है यह RD बिढ़ला है यह याद अखना आप लोगोंने next point धनवंतरी अवार्ड धनवंतरी अवार्ड धनवंतरी अवार्ड दोस्तो extraordinary performance के लिए दिया जाता है किसमें medical science में धनव 1992 में आया था और दोस्तों यह किसमे display of the players यानि present or the commendable यानि कि खिरारियो दोरा साराहनी प्रदर्शन के लिए दिया जाता है यह अवार्ड खेल का सबसे सरवुच सम्मान है खेल के छेत्र का सबसे सरवुच सम्मान है राजिव गांधी खेल रहा है इसका नाम दोस्तों चन्द मेजर ध्यान चन्द खेल रतन पुरसकार खेल रतन ओवाड इसका नाम बदल दिया गया है यह याद रखना है खेल रतन ओवाड मेधर ध्यान-चन खेल रतन ओवाड यह tu вод बानबे में राजिव गांधी खेल रतन अवार्ट उस साइम से राना दाता था यह तो मोधी जी की गवर्मेंट में पिछले साइस का नाम चेंज हुआ ठीक है और एक किस खेल के छित्र में क्या सकते कमंडेबल डिस्पलिक लिए दिया जाता है प्लेयर्स को अगला ध्यांच अगर हम इसकी बात करें द्यांचन अवार्ट दिया जाता है कि स्पोर्ट एंड गेम्स और स्पोर्ट के छित्र में यह कब इसको स्थाप्त करा आए तो 2002 में फर्स्ट अवाड़ी असोका दिवान टिक है साहुराज बीरजदार अपन्ना घोस इनको दिया गया था पहली ब अगला पॉइंट दोस्तों अर्जुना अवार्ट अर्जुना अवार्ट सबसे पहली बार इंस्टूटेट कव हुआ था 1961 में किसके द्वारा स्पोर्स मिनिस्ट्री के द्वारा गॉर्मेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यह किसके छेत्र में थी स्पिसल एचीमिन इन बैडमिंटन प्लेयर हो कोई सभी प्लेयर हो किसी अलग अचीमिंट यानि कि अलग छेत्र के खेल के लिए दिया जाता है इस्पेसल अचीमिन के लिए आर्जुना वार्ट 1961 में कॉंस्टिट्यूट यानि की इन्सिट्यूट यानि कि इसकी स्थापना कराई गई थी दोस्त कोच को दिया जाता है, सबसे पहला अवार्ट किसको दिया गया था भालक चंDRभासकर भागवथ, ओम नंभियर, ओम प्रकास भारतवाजक को इस सबसे पहली बार री अवार्ट दिया था. टोस्तो मुर्ती देवी अवार्ड की बात करें, ये किस फिल्ड में दिया जाता है? लिट्रेचर के फिल्ड में, सबसे पहली बार 1983 में, और पहले अवार्डी कौन थे? S.K. Naga Raja Rao, S.K. Naga Raja Rao, इनको दिया गया था सबसे पहले आवाडी सत्रफम पुरसकार विजेता थे, मुर्ती देवी आवाड के, दो दो, दादा साहेब फालके आवाड की बात करें, दादा साहेब फालके आवाड दिया जाता था, Outstanding Contribution to the Growth and Development of the Indian Cinema, इंडिन सिनेमा में, 1969 में सबसे पहली बारी यह, यहनिकि इसको इंस्टिट्यूट यहनिकि इसकी स्थापना कराई गई, और इस पहली आवाड विनर कौन है, देविकार रानी, कौन है, देविकार रानी, कई बार question पूछा भी दाचुका है, अब आते हैंगे दोस्तों, Galantry Awards की, ठीकें, बहादुरी पुरसकार की बात करें, इसमें तीन नाम आते हैं, परमवीर चक्र, महावीर चक्र, बीर चक्र, और एक नाम आते हैं, असोग चक्र, गौर की जिएगा, अगर हम बात करें आपसे, तो आपको तीन अलग करना है, एक असोग चक्र को अलग करना है, यह हाइस्ट आवार्ड फॉर ब्रेवरी इन वार्फिल्ड, यहाँ पर याद रखेगा, वार्फिल्ड में हाइस्ट ब्रेवरी आवार्ड है, यह सेकेंड हाइस्ट गैलेंट्री आवार्ड है, वार्फिल्ड का, और यह तीसरा है वीर चक्र, थर्ड हाइस्ट गैलेंट्र युदे में नहीं नहीं कोई गया वैसे यहां यि कि तीन यह है यह वार फिल्ड का अवार्ड है, गैलेंट्री अवार्ड है, ठीके, दोस्तों, I hope कि आपको ये सेसन मज़दार लगा होगा, अभी इसका part 2 आना बाती है, इसका part 2 हम आपको लेके आएंगे, और इसमें और सारे अवार्ड बच्चे हुए, जो इंटरनेशनल आवार्ड भी बहुत सारे आजाएंगे, जो हम आपसे अपडेट कराने वाले हैं, किस येर में आया था, और पहला विजिता कौन है, दोस्तों आपको बता दें, आज आपकी double validity है, सभी product ये उपर अड़ा के, तो आप अगर especially महापैक की बात करें, तो bank महापैक, bank महापैक, SSC महापैक, defense महापैक, कोई सभी महापैक अगर आप लेते हो, तो आप Y307 code लगा के उसको enroll करा सकते हो आप, और आपको guys, अगर application के through जाते हो, तो approximately 79% तक का discount हो जाता है आपको, और इसमें आपके आने वाले सभी batches enrolled होते हैं, आपको अलग से कुछ कराने के जरुवत नहीं, अभी bank महापैक की बात करें, यह सब कुछ मिलेगा आपको अलग से लेने की जरुवत नहीं होगी, और अभी upcoming batch कौन कौन सा है, rankers आ रहा है, RBI grade B का phase 2 आ रहा है, ठीक है, RRB SO, RGBO officer skill 2 यह bank महापैक plus की बात कर रहे हैं, IVPS, SBI PO clerk, IVPS, RRB PO and clerk, English medium और Hindi दोनों medium है, IDBI executive और assistant manager, इसके भी आपके, यह आपको इसी में मिलेगा, अलग से कुछ कराने की ज़रुत नहीं, सभी के सभी batch आपका include होगा bank महापैक plus में, आपको code यह आतक है, Y307, जिसमें आप maximum discount grab कर सकते हो, दोस्तों book और test के लिए, test या फिर mock के लिए, आप in code apply कर सकते हो, Y307S code, जिसके उपर आपको 70, maximum discount grab कर सकते हो, book और mock के उपर भी, तो thank you guys, हमां ऐसने 10 minute के छोड़े छोड़े वीडियो लेके आते रहेंगे, जिसके तुरू आपको धेर सारी चीज़े update करा दें, और आपके exam के लिए भी important होगा, उसके point of view से भी और informative session भी होगा, तो thank you guys, हर हर महादेव, रादे रादे, बाइ-बाइ, take care, have a great day.